Good morning all of you, आज हम पढ़ते हैं आपके चैप्टर अतीत के आईने में अध्याय थर्ड, तीसरा अध्याय है अतीत के आईने में यह जो पाठ है आपका अध्याय है वो लिका है श्रीमती शीलादर ने इनका जर्मसन उन्निसों उनननतेस में हुआ था और मरत्यू 26 जुलाई दो अजार एक को हुई थी इसमें भारत के बारे में बताया गया कि भारतेश कैसा है और इसमें जो खुदाई में समान मिला वो कै साथा श्रीमती शीलादर थी इंजुलत ही जास्त्री गाइका थी इनले गायन का प gesch्ण और ब्रेंका कारे भी किया था इननने अपनी गाईकी के साथ साथ लेकन कारे भी किया, इन्होंने बच्चों के लिए भी रचनाई की, इनकी इनी रचनाओं पर आदारेत, प्रस्तत पार्ट में प्राचीन भारत के सम्रद संस्कृति का वर्णन किया है, जो पहले प्राचीन भारत, यह पुराना जो भारत था, उस की ससकती का वर्णन किया गया है, हमारे विद्वानों ने खुदाई से मिले, अनेक शाक्षों का स्विश्म विशलेशन कर, हमारे पूर्वजों को प्रतेक कारे, जैसे इंट बनाना, नगर नियोजन, नगर का निवान करना, श्वच्छता और अनेक आर्थिक गतिविदिय हमें दक्ष बताया है, अब श्री धर्प पाठी का क्या किए, श्री धर्प क्या थिए लेकिका लेकिका कि आती है, कि जो आज से बहुत साल पहले मोन, जो दोडों में, हरटपा में, जो भी खुदाईया हुई, उनका हमारे विज्ञाने को ने घहन अध्यन किया, और विश नगर नियोजन यानि एक नगर कैसे Neo Rifats I couple of b customer to add to do drawn a health पेले जो भी नगर नियोजन का कारे वर वो बड़ अच्छे तरीके से व आ हमारे जो पूर्वस्तए कि सकारे में लक्ष ते जो हम देखते हैं के कुदाई हुई मोंजोदोडो की खुदाई थी, आडपपा की खुदाई थी, उनमें बड़े-बड़े विशाल स्नानागार मिले हैं, अन्न रखने के लिए बड़े-बड़े म्रदबान यानि मिट्टी से बने वे बरतन मिले थे, आप देखों, उसमें आभूशन मिले, औरतों के लिए औरत चीजे नस्त हो गई, लेकिन उनके सक्षे आज भी है, वही सब इस पार्ट में बताया गया है, कानी हमारे प्यारे बारत देश की है, जिन साधरन लोगों, मापुर्शों, सूर्वी राजाओं और रिशी, मुनियों के बारे में आप जानते हैं, वे भी भारत से प्यार करत थे और इसे अपनी जन्मभूमी कहते थे, बारत का नक्षा एक बड़े तिरकौन सा है, इसके उत्तर में हिमाले परवत, पश्यमी किनारे पर अरब सागर और भारत, अरब सागर और पूरवी किनारे पर बंगाल की खाड़ी है, फिर वो कहते हैं, कि हिमाले की तरही में नदियां बहते है, नदियां महते है, सिंदु, गंगा और ब्रह्म पुत्र नदिया, सिंदु नदी के कारण इसका नाम हिंदुस्तान पड़ा, अब आप से कोई पुछे हैं कि हिंदुस्तान का नाम हिंदुस्तान क्यों पड़ा, तो हम कह सकते हैं कि सिंदु नदी के बारत से कट गया और वह पाकिस्तान कहलाया। लोग कहते हैं मतलब ऐसा विज्ञानिकों ने खुझा है। और इसके साक्षे भी हैं, इसके प्रूफ भी हैं कि जिस इलाके में सिंदू नदी बहती थी, उसका एक कुछ हिसा पहले, कुछ हिसा कुछ साल पहले कट गया, बारत से कट गया और वो पाकिस्तान कहलाया, देश के मद्य में विंद्य परवत है, जो उत्तर भारत को दक्षिन भारत से अलग कौन करता है, तो आप कहेंगे कि देश के मद्य में विंद्य परवत है, जो उत्तर भारत को दक्षिन भारत से अलग करता है, दक्षिन भारत की बड़ी नदियां, नरमदा, तापती, मा, नदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी है, जो धुर दक्षिन का पतला लंबा कोना, कन्या कुमारी कहलाता है, और इसे हिंद माह सागर चूता है, इन जब को कौन चूता है, हिंद माह सागर, क्या कह रहा है, लेकर दुबारा देखो, द्रुव दक्षिन का पतला लंबा कोना, द्रुव और दक्षिन का जो पतला से एक लंबा सा कोना है, व समय समुंदरी जाज इत्यादी नहीं थे बार्त में आने का एकी रास्ता कौन सा था? उत्तर के पाड़ों से था. संसार में सबसे उचे हमाले को पार करना बहुत आसान नहीं था. लेकी का कहती हैं उस समय उत्तर का जो हमाले था उसे पार करना आसान नहीं था. इस परवत में चोटे चोटे रास्ते हैं, जिने दर्रे कहते हैं, आप देखो पाड़ों के बीच में जो चोटे चोटे रास्ते निकलते हैं, उन्हें हम दर्रे कहते हैं, इनी दर्रों के रास्ते, समय समय पर बहुत से लोग भारत आये, अधिकतर व्यापारी इसी रास्ते से आते थे, यद यदि हिमाले नहीं होता, तो आज हम भारत की कानी कुछ और होती, लेखिया कहती है कि जो भारत हिमाले की चोटी चोटी दर्रे थे, यनि कि रास्ते जो निकल रहे थे, उसी से दूसरी देश की लोग हमारे साथ व्यापार करते, यदि हिमाले नहीं होता, तो आज भारत की कान करता है प्रकृतिने हमाले और समंद्रों की रूप में हमारे देश को मजबूत सिमाएं लेक्षा करता है कही न कई समंद्रों लिया मजबूत सिमाएं गिता है लाण na तरह तरह के प्राकरतिक द्रश्य हैं और यहां के अबु गवा यनि अबु हुआ जलवाइ। आप भी देखते हो आपके आस पास में अलग अलग तरह की कपड़े पहने वाली लोग मिलेंगे, कोई सलवार सूट पहनता है, कोई साड़ी पहनता है, कोई कुछ पहनता है, कोई राजपूती ट्रेस पहनता है तो वो कहता है कि अलग-अलग तरह के लोग आपको मिलेंगे बहुत से लोगों का ऐसे परिवारों से संबंध है जो काफी पहले बहुत जूर से भारत आए कितने पहले ये तो हम नहीं बता सकते फिर वो लेकर कहता है कि कितने बहुत सारे ऐसे लोग है जो बाहर से भारत में आए और कितने पहले आए यि हम नहीं बता सकते, लेकिन इतने पहले की गट्नाओ को हम जानते किस तरह से हैं, किताबों से, गीतों से, चित्रों से, और मकान, तदा मंदिर जैसे भवनों से, फिर लेकी का कहती है कि, बहुत पुराने ज़ो साक्षे मं ह願い बहुत पुराने किसे हैं, लोग किस तरह रहा करते थे लेकिन आज हम पुराने जमाणे के बारे में बहुत सी थोड़ी पुराने जमाने की जानते हैं एसा इसलिए कि किताबेगे नहीं कि उन्हें खागई ठ्वा गीठों को लोग बूल गेट गाना आप देखो किसी शादे में जाते तो भुज़ूर कसे माइलाई होती है या गाओं में जाओगे तो लोग गीत गा रहे हैं शहरी जो महिलाए हैं वो गीत भूल गई है तो वो कहती है कि हो सकता है कि भवन तूट फूट गए हो यहां तक कि पत्रों पर खुदी बाते भी हवा और पानी की रगड से मीट गई एक समय था जब लोगों ने ना तो किता आबे लिखते थे नहीं मंदिर बनेभाते थे लेकिन वर्थनों का इस्तमाल करते थे जिन मकानों में रहते थे जिन चूडियों को उपहनते थे और जिनमंगी पत्तरों से वह शिकार करते थे उनने कुछ स्थानों पर जमीन के नीचे गड़ा पाया गया हैं तो देक्वत आज हम देखते हैं कि कुछ ऐसे लोग हैं ऐसे साक्षिय हैं हमारे पास कि जो लोग पत्थरों के बरतन इस्तमाल करते थे या फिर कुछ नुकेले पत्थरों से वे शिकार करते थे या जिन मकानों में वो रहते थे या जिन चूडियों का वो इस्तमाल करते थे वो जमीन के न कि इन चीजों का इस्तमाल करने वाले लोग किस परकार रहते होंगे। सच तो यह है कि कुछ इलाकों में खुदाई करके हमारे विद्वानों ने पूरे नगर के नगर पाए। पूरे के पूरे नगर गुदाई की गई तब देखा कि पूरे के पूरे नगर वहाँ पर बसेवे थे। सिर्फ पैनताले साल पहले सिंध में मिला जो अब पाकिस्तान का हिस्सा है। इस थान के आसपास रहने वाले ग्रामेन्द इसे बरसों से मोहं जोदुड़ो अपफा मृतको के डुझा, यनी कि मिट्टी से बना टिला के नाम से पुकारते आ रहे हैं. लेकिन इस डू के निचे डू यानि मिट्टी से बना तीला हम पुकारते आ रहे हैं लेकिन इस डू के निचे 6,000 साल पुराना एक नगर मिला जिसका नाम रखा गया मोहन जोदुरो अब लेकक ने बताया कि किस परकार मोहन जोदुरो इन नग नाम से एक हमें नगर मिला मोहन जो दोडो मिला है तो वहां पर यह पता चला कि वहां के लोगों ने इंट बनाना भी सीख लिया था यानि इंट बनाना जानते थे जो उनकी नगर योजना थी वो इंटो से बने वे थे उनकी जो मकान थे वो इंटो से बने वे थे इंटो से वे अपने लिए सुंदर मकान बन तो सब्सक्रांटी थि नालिया बना कर नगर को साफ रखते थे पिनाने के लिए बड़े-बड़े शुनानांगार और रथोद उथा बैल गाड़ियों के चल्ले के लिए चौड़ी-चौड़ी सडके मौन जोदर्रों में बड़ी-बड़ी सडके भी मिली वे अवस्य ही होंगे क्योंकि नगर मी निटी के बने सुंदर बरतनं और तामेवतकासे, बने है में हथियार ही पाएंग गए आयो तक mbरतनों और मुहरों पर जानवरों ता देवी देवतावेधां कि आकरतिय भनाते थे दुँhaus इससे हमें अमालूम होता है कि वे किन-किन जानवरों को जानते थे, अब जब उनकी दिवारों पर देखा गया, तो कई जानवरों की तस्वीरे उक्यरी गई थी, यानि कि तस्वीरे मनाई गई थी, कई देवी-देवताओं कि हमें तस्वीरे उनकी दिवारों पर मिली है, त तो वो दिवारों पर जो तस्वीरे हैं वो देखके हम यह जान सकते हैं कि वो किन-किन जानवरों को जान दे थे और किन-किन देवताओं को वो मानते थे किन-किन देवी देवताओं के पूजा करते थे उनकी लिकावट या लिपी कैसी थी मनकों से बने गले के हार, सोने वह हाथी के दात के गहने कि उन्हें सुन्दर चीजों से प्यार था और वे उन्हें तयार कर सकते थे अब आप जब देखेंगे कि वहाँ पर सुन्दर गहने बने वे मिले थे वे हाथी दान से मिले भे मिले, अभुषन मिले तो हमके सकते हैं, कि उनको अभुषंड़ों का शोकता और उन्हें बनाना भी आता था. कपड़े बनाने के लिए भे कपाथ काम में लाते थे, वे एक देवी और शिर्फ जैसे एक ही देवता की पूजा करते थे, वे लिखना जानते थे और ये भी है कि मोंच चोदुड़ों में ऐसे कुछ साक्षे मिले हैं जो लिखे वे मिले हैं तो हम कह सकते हैं कि वो लिखना जानते थे लेकिन उस लिपी को आज तक पढ़ा नहीं जा सकता कहने का ताथ करें कि उनकी बाशा कौन सी थी वो अमें अभी भी नहीं पता अब तो सिंद एक सुखा और बंजर प्रदेश है पर सदा हमेशा ऐसा नहीं था हजारों साल पहले यह एक हरा परा और उपचाव प्रदेश था मों जो दूर की मूरों पर सिहां भाग गेंड़ा और हाती जैसे जानौरों के चित्र थे इस तरह की जानवर बड़े जंगलों में ही रह सकते हैं मौन जोडुडों की तरह के और भी नगरों का पथा चला सिर्फ मौन जोडुडों ही नहीं और भी नगर थे जैसे हडपा था पर पंजाब में हडपा ऐसा एक नगर था उस समय अनेक नगर सिंदू के तट पर बसे आप ही देखो कि जो भी पुराने लोग थे जो भी आदिव सिंदू-गाटी के लोग प्रंतु शिंदू-गाटी के निवाशियों के नगर सिंदूऔर पंजाब ही नहीं ए उससे बि आगे V roll नदी मौन और उत्तरपर देश में मेरण चिले तक फेले हुए थे एसा एक नगरिल गुजरात के लोन नगर स्तान पर भी पाया गया है लो मिट्टी तामे के जो बरतन मिले हैं उनके बारे में आप अधी कुछ सोच नहीं सके लेकिन कि आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आज से 6,000 साल पहले खनी से धातू तयार करना और मन्चाहर रूप देना कितना कटिन काम रहा होगा लेखी का कहती है कि आप ही सुच हो कि आज से 6,000 साल पहले यदि आपूशन बन रहे हैं चूरी बना रहे हैं तो वो लोगों के लिए कितना मुश्किल रहा होगा क्योंकि आज के समय में तो टेकनोलोजी इतनी भड़ गई है कि हम कुछ भी आसानी से बना सकते हैं लेकिन आज से पहले यह सब कितना मुश्किल रहा होग 6,000 साल पहले संसार के अनेक भागों के निवासी जंगली जीवन बिताते उस समय के लोगों के पास घर नहीं थे अब लेकी का क्या किती है 6,000 साल पहले अनेक संसार के अनेक भागों के निवासी जंगली जीवन बिताते थे उस समय लोगों के पास घर नहीं थे वे गुफाओं में सोया करते थे, वे कपड़े नहीं, जानवरों की खाल पहनते, वे लकड़ी में पत्तर गौश कर सिकार के लिए जाते था, तो का इस्तमाल उन्हें मालूम नहीं था, वे कच्चा मास और जंगली बेर खाते, जंगलों में गुमते फिरते, इसलिए हम जिवासियों की तरह जीवन बिताते थे, यानि कि उन्हें नहीं पता था कि आभुशन कैसे बनाते हैं, वे कच्चा मास काते थे, गुफाओं में रहते थे, और जंगलों में जंगली जानवरों के साथ या अदिवाशियों की तरह गूमते थे, लेकिन जो हमारे बारतिय ज उन्हें भाषा भी आती थी तो कम गर्व से कह सकते हैं कि जो हमारे भारतिय पूरुवस थे वो बहुत समझदार और कुसल कारेगर थे थेंक यू